आज भारत में हर किसी को कॉन्ट्रैक्ट बनाने में कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पालन करना पड़ता है और जुर्म और सबूत के मामलों में आईपीसी और एविडेंस एक्ट जैसे एक ही कानून है। लेकिन हाँ, एक समय था जब भारत में अलग धर्म के लोगों के लिए कॉन्ट्रैक्ट, जुर्म और सबूत के नियम बिल्कुल ही अलग थे। ब्रिटिश राज के समय अंग्रेजों ने ऐसे विभिन्न हिंदू और मुस्लिम कानून के जगह एक ही आईपीसी और एक ही कॉन्ट्रैक्ट और एविडेंस एक्ट लागू किया, हर किसी के लिए समान कानून। मगर इसके अलावा दूसरे कुछ विषयों में आज तक हमारे कानून धर्म के आधार पर अलग रखे गए हैं। हम इनको पर्सनल लॉज बुलाते हैं। विवाह, तलाक, अडॉप्शन और संपत्ति के बंटवारे में अलग हिंदू, मुस्लिम और क्रिश्चियन कानून क्यों हैं? क्या ये अलग होने चाहिए? या क्या ऐसे विषयों में भी हर नागरिक के लिए एक ही समान कानून होना चाहिए, एक Uniform Civil Code या यूसीसी? अगर हम समझना चाहते हैं कि एक समान कानून का महत्व क्या है, तो पहले हमें यह समझना चाहिए कि समानता यानी इक्वालिटी का महत्व क्या है, क्योंकि इसी बात पे आज भारत में काफी मतभेद है और यही बात हम करेंगे आज के एपिसोड में। स्वागत है आपका सबका संविधान में। सेक्युलरिज्म क्या है, क्यों है, आप इस सब को एक सेकंड के लिए साइड में रखिए और बस खुद से पूछिए, क्या आप चाहते हैं कि धर्म के आधार पे आपके विरुद्ध भेदभाव हो या आपको नुकसान हो? क्या आपका धर्म एक ऐसी चीज है जिसके लिए आपको जिम्मेदार बनाया जाना चाहिए? या क्या आप चाहते हैं कि अपने धर्म को मानने और पालन करने में आप आजाद रहें? Uniform Civil Code के समर्थक चाहते हैं कि हम पहचानें कि धर्म के अनुसार अलग पर्सनल लॉज रखकर हम धर्म के आधार पर भेदभाव कर रहे हैं। अगर हिंदू या मुस्लिम या क्रिश्चियन या पारसी होने के कारण कानून किसी को कम और किसी को ज्यादा आजादी दे रहा हो तो भेदभाव का प्रश्न तो उठता ही है। आखिर अगर भारत के सारे नागरिक इक्वल है और हर एक को इलेक्शन के समय एक ही वोट देने के अधिकार है और कॉन्ट्रैक्ट और क्राइम के लिए नियम समान है, तो विवाह तलाक के लिए क्यों नहीं? इसके अलावा यह भी बात है कि सारे पर्सनल लॉज में औरतों के विरुद्ध अलग-अलग प्रकार के लैंगिक भेदभाव होता है, जिसका सुधार जरूरी है। दूसरे तरफ देखिए, अब यूसीसी के जो विरोधी हैं ये मानते हैं कि अगर किसी भी पर्सनल लॉ में लैंगिक भेदभाव का प्रश्न उठता है तो हम उन कानूनों को बिल्कुल ही रद्द करने की जगह उनका सुधार तो कर सकते हैं। अगर हमारे संविधान में हमें धर्म का पालन करने की आज़ादी मिलती है तो इसी आज़ादी का एक हिस्सा यह भी है कि हमें अपने धर्म के नियमों के मुताबिक जीने की आज़ादी मिले, खासकर विवाह तलाक जैसे पर्सनल विषयों में।
इक्वालिटी का यह मतलब नहीं होता कि सब पर बिल्कुल एक ही नियम लागू हो। जब अलग लोगों के मौलिक जरूरतें अलग होते हैं तो हम उन पर एक समान नियम लागू करके उनकी विभिन्नता को नजरअंदाज करते हैं। यह भी एक प्रकार का भेदभाव होता है। भारत में हम समानता और भेदभाव का मतलब स्पष्ट नहीं कर पाए हैं, क्योंकि संविधान के आने के बाद भी पर्सनल लॉज की वैधता जांच सही तरीके से नहीं कर पाए हैं हम। धर्म से जुड़े कानून काफी विषयों पर बने गए हैं जिन पर भेदभाव का आरोप लगाया जा सकता है। संपत्ति और तलाक के कुछ नियम हैं, धर्म परिवर्तन या कन्वर्जन के कुछ नियम हैं, हिंदू धर्म के बाहर जो दलित हैं उनके लिए रिजर्वेशंस की बात है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की बात है, मंदिरों का प्रशासन, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, स्कूल में हिजाब, इन सारे कठिनाइयों का समाधान तब तक नहीं हो पाएगा जब तक हम इक्वालिटी को समझने की प्रयास नहीं करेंगे। एक प्रकार से यूसीसी को लागू करना स्कूल यूनिफॉर्म जैसे है। जिस धर्म में रिलीजियस ड्रेस पहननी होती है उस धर्म के लोगों की आज़ादी पर ज़्यादा प्रभाव पड़ता है और दूसरे धर्म के लोगों पे कम। बस इसी तरह अगर विवाह तलाक जैसे विषयों में धार्मिक स्वतंत्रता होनी चाहिए तो इनमें समान स्वतंत्रता के लिए हमें पर्सनल लॉज की डाइवर्सिटी को पहचानना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में हिंदू सक्सेशन एक्ट, ट्रिपल तलाक, पॉलीगैमी और निकाह हलाल की वैधता की जांच वैसे भी हो रही है, तो ये तो जाहिर है कि लैंगिक समानता के लिए सुधार लाया जा सकता है, लेकिन धार्मिक समानता में क्या होगा ये देखना बाकी है।
It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust journalism.